दोस्तों दोस्तों कुछ फ्रेंड्स की रिक्वेस्ट आ रही थी कि सर Time And Distance शुरू करवाइए, Time And Distance R S Agarwal का Time And Distance शुरू करवाइए। तो दोस्तों आज मैंने सोचा कि जब Time And Distance शुरू करना है तो कर ही लेते हैं। तो जब मेरे को करना ही था तो मैंने कहा बाद में भी करवाना है, अभी भी करवाना है, तो आज अपन शुरू करने जा रहे हैं दोस्तों Time And Distance, जो कि 17A है। चैप्टर कौन सा है दोस्तों? 17A चैप्टर नंबर जो है ये RS अग्रवाल का जो संस्करण तुम्हारा जो रहा है उसका 17A Exercise को अपन करने जाएंगे, आज शुरू करेंगे। अच्छा, इसके कुछ बेसिक्स हैं जो अपन पढ़ लेते हैं पहले। उन बेसिक्स के लिए मैंने पहली दो स्लाइड्स जो है वो वेकेंट रखी है, खाली रखी है, ताकि उसमें अपन बेसिक्स पढ़ेंगे। अच्छा, सबसे पहले बात क्या करते हैं, Time And Distance के अंदर तीन चीजें का रोल होता है। पहला किसका होता है? टाइम, जिसे हिंदी में क्या कहते हैं, समय कहते हैं। अच्छा, दूसरा किसका होता है दोस्तों? दूसरा होता है डिस्टेंस का, जिसे अपन क्या कहते हैं, इसको दूरी कहते हैं दोस्तों। और तीसरा किसका होता है? तीसरा होता है दोस्तों स्पीड का। स्पीड का मतलब होता है चाल, या फिर कुछ लोग इसे गति भी कहते हैं। तो गति कह दो, चाल कह दो, एक ही बात है दोस्तों। तो होता क्या है एक्चुअली, दूरी क्या है? दूरी जो है, दूरी बराबर जो होती है वो चाल गुणा में समय होता है, चाल गुणा में समय होता है। आपको ये चीज ध्यान रखने की पड़ेगी कि दूरी बराबर जो होता है वो चाल गुणा में समय होता है। एक चीज ध्यान रखिएगा दोस्तों, अगर चाल आपको आ, ये अपन यहां पे कर लेते हैं, अगर चाल जो है वो आपको किलोमीटर पर आवर में दी है और आपके दूसरे नोटेशंस अगर मीटर पर सेकंड में चेंज करनी है तो दोस्तों याद रखिएगा पांच बटे अट्ठारह से गुणा करना है, पांच बटे अट्ठारह से गुणा करना है किसको? अगर आपको किलोमीटर से मीटर पर सेकंड में जाना है, ठीक है। अगर चाल आपको मीटर पर सेकंड में दी है और आपको किलोमीटर पर आवर में जाना है तो आप क्या किससे गुणा करेंगे दोस्तों? तो आप करेंगे अट्ठारह बटे पांच से गुणा। ये बात समझना दोस्तों, और इसका मतलब क्या होता है वो भी समझ समझा देता हूं मैं आपको। पांच मीटर पांच मीटर जाता है कितने में? अट्ठारह सेकंड में। कितने में जाता है? पांच मीटर अट्ठारह सेकंड में। या फिर अपन कह सकते हैं पांच बटे अट्ठारह का मतलब क्या हो गया कि अट्ठारह में से पांच जाता है, टोटल अट्ठारह था, इसमें से पांच जाता है। तो कहने का मतलब मीटर में जो भी होगा वो इसका गुणज होगा, इसका मल्टीपल होगा, और टाइम में जो भी होगा वो इसका मल्टीपल होगा। ये बात आपको समझनी है। जैसे यहां पे अगर होगा तो कितना होगा, अगर 25 मीटर आ रहा है तो आपको पता होना चाहिए 25 मीटर किसमें होगा, 36 सेकंड में होगा। अगर मैं बात कर रहा हूं इंटू सौ कर देता हूं, पच्चीस सौ मीटर हो गया। तो आपको पता होना चाहिए ये छत्तीस सौ सेकेंड में होता है और पच्चीस सौ मीटर मतलब दो पॉइंट पांच किलोमीटर, और यहाँ पे हावर हो गया, छत्तीस सौ सेकेंड एक घंटे में होते हैं। तो ये बातें आपको कुछ है बेसिक्स है वो समझनी है। दूसरा क्या समझना है वो मैं बता रहा हूं आपको। अगर मैं कह दूं कि ये दूरी जो है ये समान है, चाहे एक गाड़ी जाए चाहे दस गाड़ी जाए, दूरी समान है। कहने का मतलब डिस्टेंस जो है, डिस्टेंस बराबर कांस्टेंट है। कांस्टेंट का मतलब होता है स्थिर, मतलब फिक्स है, स्थिर है। तो जब भी दूरी स्थिर होगी तो क्या होगा, स्थिर होने का मतलब मैं एक मान लूं और इधर क्या बचेगा, चाल गुणा में समय। तो मैं चाल को एक तरफ रखता हूं, दूसरी तरफ क्या हो जाएगा, एक बटे में समय। आप देखिए चाल का व्युत्क्रमानुपाती होता है कौन, समय। कहने का मतलब अगर दूरी समान होगी तो चाल का उल्टा लिख दोगे वही क्या हो जाएगा, समय हो जाएगा। मतलब चाल का उल्टा लिखोगे वही क्या हो जाएगा, समय हो जाएगा। देखो चाल बराबर है किसके, एक बटे समय के, मतलब एक बटे चाल लिखो तो भी चलेगा। और समय क्या हो जाएगा, समय जो होगा वो भी क्या हो जाएगा, समय अगर दिया हुआ है तो इसका उल्टा कर लोगे तो क्या आ जाएगा, चाल आ जाएगा। ये बात आपको समझनी है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसे कहते हैं रूल ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी, समानुपाती के नियम है ये, ठीक है। तो इसमें ये समानुपाती का नियम है जिसके अंदर क्या होता है, अगर दूरी समान है या स्थिर है, कांस्टेंट है, अगर दूरी कांस्टेंट है तो क्या हो जाएगा, चाल जो होगा व्युत्क्रमानुपात होगा किसका, समय का। तो चाल जो है व्युत्क्रमानुपाती है एक बटे में समय, और समय क्या होगा, चाल का व्युत्क्रमानुपाती होगा। दूसरा, अगर इसमें चाल सम कांस्टेंट होती, कहने का मतलब चाल किसे कहते हैं अपन, स्पीड को कहते हैं। स्पीड अगर स्थिर होती या कांस्टेंट होती, अगर स्पीड कांस्टेंट हो, भाई ऐसा जरूरी नहीं है कि समय ही हमेशा, सॉरी दूरी हमेशा कांस्टेंट हो या स्थिर हो, चाल भी स्थिर हो सकती है, समय भी स्थिर हो सकता है। तो जब चाल स्थिर होगी तो क्या हो जाएगा, तो दूरी बराबर में चाल तो स्थिर है तो एक ले लेते हैं इनटू में समय। कहने का मतलब जो दूरी दे रखी होगी वही आप, जो समय दे रखा होगा वही दूरी हो जाएगा, और ये आपका उत्तर हो जाएगा कि अगर दूरी दे रखी है तो वो समय हो जाएगा और समय दे रखा है तो वो दूरी हो जाएगा। ये बात आपको यहां से समझनी है। कहने का मतलब जो दूरी जो है वो समानुपाती है किसका, समय की। ये बात आपको समझनी है, ठीक है। अब तीसरे ये तो था दूसरा, ये था पहला दोस्तों, ये था पहला, ये दूसरा, और ये तीसरा नियम और बता देता हूं मैं, तीसरा नियम बता देते हैं। ये सवालों में मैं आपको बताता चलूंगा, पता और चल जाएगा, और डीपनेस से पढ़ाएंगे तो आपको और क्लियर चीजें क्लियर हो जाएगी। यहां पे देखिए, यहां पे मैं आपको कह रहा हूं कि आप यहां पे समय जो है उसको कांस्टेंट करते हैं। समय यानी कि टाइम जो है वो क्या है, कांस्टेंट है या फिर स्थिर हो।
अगर समय स्थिर हो तो क्या होगा देखते हैं। जब समय स्थिर हो तो दूरी बराबर क्या होता है, चाल गुणा समय। तो ये तो आ गया चाल और गुणा में समय स्थिर है तो एक ले लेते हैं, स्थिर का मतलब कुछ भी ले लो मान, एक मान लेते हैं, एक से गुणा करेंगे तो क्या चाल ही रह जाएगा। तो कहने का मतलब जब भी समय स्थिर होगा तो दूरी बराबर ही चाल हो जाएगा, आपको अलग से चाल निकालने की जरूरत नहीं रहेगी और दूरी जो है वो समानुपाती हो जाएगा किसका, चाल का। कहने का मतलब दूरी एक बार जब आप चाल को स्थिर करेंगे तब तो क्या होगा, दूरी समानुपाती होगी समय का। जब आप समय को स्थिर करेंगे तो दूरी समानुपाती होगा किसका, चाल का। और जब आप दूरी को स्थिर करेंगे तो देखिए आप चाल जो होगा वो व्युत्क्रमानुपाती हो जाएगा किसका, समय का। ये तीन चीजें अगर आपने ध्यान रखी तो मोस्टली और मैक्सिमम क्वेश्चंस दोस्तों आपके बन जाएंगे। मोस्टली Time And Distance के क्वेश्चंस आपसे बन जाएंगे इजी वे में। एक दो कॉन्सेप्ट और है वो भी मैं आपके सामने रख लेता हूं ताकि क्या इससे आपके फंडामेंटल्स क्लियर हो जाएंगे। और एक बार फंडामेंटल्स क्लियर हो गए तो आपको कुछ भी करने की दोस्तों जरूरत नहीं पड़ेगी। अगली बार से आप केवल सॉल्यूशन पे ध्यान देंगे, आप कहीं इधर उधर की बातों पे ध्यान नहीं देंगे। चलिए अपन एक और देख लेते हैं। एक और कॉन्सेप्ट है जिसे अपन कहते हैं कि एक दिशा में और विपरीत दिशा में, इसे कहते हैं सापेक्ष चाल का। सापेक्ष चाल का नियम, सापेक्ष चाल किसे कहते हैं? सापेक्ष चाल क्या होती है, इसे इंग्लिश में कहते हैं दोस्तों रिलेटिव स्पीड। क्या बोलते हैं? Relative speed. कहने का मतलब जब दो आर्टिकल एक ही दिशा में मूवमेंट में हो, दो चीजें एक ही दिशा में मूवमेंट में हो, जब दोनों एक ही दिशा में जा रहे हों तो हमेशा क्या होता है, अगर ये पहला वाला v1 से चल रहा था, दूसरा वाला v2 से चल रहा था, तो रिजल्टेंट हमेशा v1 minus v2 बराबर जो भी आएगा टाइम आएगा या चाल आएगा, जो ऐसे आएगा v1 minus v2 होगा। ये बात आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। अगर अपन बात करें स्पीड निकालनी होगी तो v1 minus v2 से निकलेगी और ये v निकल के आएगा, ठीक है। अगर आप बात करते हैं ये तो कब है, ये सेम डायरेक्शन एक ही दिशा में, अगर दोनों एक ही दिशा में हो तब, एक ही दिशा में, ठीक है। अगर v1 इधर जा रहा है और v2 इधर जा रहा है तो ये क्या विपरीत दिशा में है और v1 plus v2 होता है v, और ये भी हो जाएगा, ये विपरीत दिशा में, क्या है ये विपरीत दिशा में। तो दोस्तों आपको सापेक्ष चाल के कॉन्सेप्ट समझ में आ गया। अब एक कॉन्सेप्ट और निकल के आता है दोस्तों, वो आगे सवाल आएंगे तब बताऊंगा, या फिर एक बार मैं आपको मोटा मोटा आइडिया दे देता हूं औसत चाल का। ये तीन चार कॉन्सेप्ट अगर आपको आते हैं, औसत चाल क्या होता है, total distance travelled ट्रेवल्ड, जितना टोटल डिस्टेंस है अपॉन में टोटल टाइम टेकन करोगे, टोटल टाइम टेकन करोगे तो आपका क्या आ जाएगा, औसत चाल आ जाएगा। बस मतलब कि जितना भी, जितनी दूरी और कुल समय, कुल दूरी और कुल समय, ये क्या है, ये कुल दूरी है बटे में कुल समय करोगे तो आपका क्या निकल के आ जाएगा, तो निकल के आ जाएगा औसत चाल दोस्तों, जिसे एवरेज स्पीड कहते हैं। इंग्लिश में क्या बोलते हैं, एवरेज स्पीड या एवरेज वेलोसिटी, जो भी कह दो आप। तो दोस्तों ये तीन चार कॉन्सेप्ट हैं, आगे सवालों में आपको मैं और बताता चलूंगा कैसे कैसे सवाल आते हैं, और सवाल बहुत ही शानदार तरीके से करेंगे अपन, बहुत ही यूनिक वे से करेंगे दोस्तों। देखिएगा, मतलब आपने आज तक कभी भी ऐसे मेथड्स को यूज ही नहीं किया होगा, और अगर भी किया भी है तो उसमें एड ऑन मिलेगा, मतलब हर चीज नई मिलने वाली है दोस्तों। तो आप हमारे साथ बन, बने रहिए दोस्तों, और चलते हैं आगे। सवाल नंबर एक लेते हैं, एक्सरसाइज सत्रह ए का सवाल नंबर एक देखिए क्या है दोस्तों। इसने सवाल नंबर एक में दोस्तों सीधा क्या कहा है, दो रेलगाड़ियां, देखिए अपन सत्रह A exercise R S Agarwal time and distance समय तथा दूरी ले रहे हैं, जिसमें इसने कहा कि रेलगाड़ियों, दो रेलगाड़ियों की चाल जो है वो छह अनुपात सात है। चाल क्या है, छह अनुपात सात। यदि दूसरी रेलगाड़ी चार घंटे में तीन सौ चौसठ किलोमीटर चले तो अपन चाल निकाल, इसकी चाल निकाल लेते हैं। दूरी दे रखी है, दूरी बटे में समय करेंगे तो क्या आ जाएगा, ये चाल आ जाएगा। बहुत अच्छी बात है, बस चाल निकाल लेते हैं। तो चाल कितनी आएगी देखते हैं। चाल बराबर आ गया तीन सौ चौसठ बटे में चार, ये चार से नौ बार और एक बार नाइन्टी वन। आपको पता है दूसरी रेलगाड़ी की बात कर रहा है, दूसरी कितनी सात चल रही थी, सात को किससे गुणा करूं कि नाइन्टी वन आ जाए, तेरह सात इक्यानवे इसको भी तेरह से गुणा कर दो, उत्तर आ जाएगा तेरह छंग अठहत्तर, आपका आंसर सेवेंटी एट और ऑप्शन नंबर सी आपका आंसर हो गया दोस्तों। तो दोस्तों बहुत ही आसानी से आपने निकाल लिया, ना कोई मेथड की जरूरत पड़ी, केवल आपको बेसिक फॉर्मूला पता था, आपने डायरेक्ट चाल निकाली और उत्तर आ गया दोस्तों। चलते हैं दोस्तों अगले सवाल की तरफ। सवाल नंबर दो देखिए। सवाल नंबर दो में इसने क्या कहा है दोस्तों, तीन कारों की चाल दो अनुपात तीन अनुपात चार के अनुपात में है। समान दूरी तय करने के लिए, दूरी समान होते ही आपको क्या समझ में आ गया कि चाल जो है वो व्युत्क्रमानुपात होता है किसका, समय का। कब होता है, जब दूरी समान हो। ये बात हमेशा ध्यान रखना, जब जैसे ही दूरी समान की बात हुई चाल का उल्टा हो जाएगा समय। इसने क्या बोला है, तो इन कारों द्वारा लिए गए समय में क्रमशः अनुपात होगा। सीधी सी बात है, इनका उल्टा हो जाएगा एक बटे दो, एक बटे तीन अनुपात एक बटे चार, ये भिन्न में है।
आपको क्या किसमें बदलना होता है, पूर्णांक में बदलना होता है। तीनों का लसपा ले लो, दो तीन और चार का लसपा होगा बारह, और जब बारह से इसको गुणा करोगे एक बटे दो गुणा बारह अनुपात एक बटे तीन गुणा बारह अनुपात एक बटे चार गुणा बारह दोस्तों, तो ये हो जाएगा तीन, पीछे जिसमें तीन है वो उत्तर है आपका ऑप्शन नंबर डी। बस निकालना ही नहीं है पूरा, गुणा भी पूरा नहीं करना है। आखिर वाले में देख लिया, एक में देखते ही उत्तर है, या पहले में देख लेते तो भी उत्तर आ जाता। पहले में देखते तो कितना आता है, ये छह से बाद जाता, छह जिसमें है वो आपका उत्तर है, तो ऑप्शन नंबर डी है, दूसरा कोई ऑप्शन है नहीं। ठीक है दोस्तों, आशा करता हूं दोस्तों ये सवाल भी आपको अच्छे से समझ में आएगा, बहुत ही आसान सवाल है। आगे अपन हार्ड सवालों को भी बहुत ईजी वे में कर जाएंगे। आपको बताऊंगा मेथड किसे कहते हैं, तरीका किसे कहते हैं, कहां कहां अपन अपने जादू चला सकते हैं दोस्तों। चलिए दोस्तों क्या है अगला सवाल, देखिए इसने क्या कहा है। अगला सवाल सवाल नंबर तीन है दोस्तों, और सवाल नंबर तीन में इसने कहा है एक व्यक्ति ए से बी तक x kilometre प्रति घंटा औसत चाल, औसत की चाल से गया तथा वापस बी से ए तक y kilometre प्रति घंटा की औसत चाल से लौटा। पूरी यात्रा में उसकी औसत चाल कितनी थी? आपको पता है दोस्तों, जब भी अपन ऐसा बात करते हैं, औसत चाल की बात करते हैं, तो मैंने अभी आपको क्या कहा था, कुल दूरी बटे में कुल समय और अपना उत्तर आ जाएगा। अगर लेकिन यहां पे इसने क्या कर रखा है, यहां इसने दे रखा है कि एक व्यक्ति ए से बी तक x kilometre प्रति घंटा की औसत चाल से गया तथा वापस बी से ए तक आया, ठीक है, वो भी y kilometre प्रति घंटा से। यहां डिस्टेंस सेम है, क्या है, दूरी जो है वो समान है। जब दूरी समान होती तो मैं दूरी को ले लेता हूं दोस्तों d, क्या ले लिया मैंने, d ले लिया। आपको पता है जब मैंने इसको d लिया, हालांकि मैं इसका डायरेक्ट आपको ऑप्शन बताऊंगा लास्ट में, लेकिन एक बार अपन बेसिक से करके दिखाते हैं, फिर मैं इसका ऑप्शन बताऊंगा आपको डायरेक्ट कैसे निकालना है। ऐसा जब भी दूरी समान हो और औसत चाल पूछी हो तो क्या करना है। देखिए दोस्तों, इसमें इसने अपने पास समय जो लिया पहला, ए से बी तक जाने का तथा ए तक वापस आने में लगा समय कितना होगा, तो दूरी तो डी थी और किस चाल से गया था, एक्स चाल से गया था, प्लस वापस दूरी तो डी की आया, लेकिन आया किस चाल से, वाई चाल से, तो ये क्या हो गया, ये समय हो गया ना, और प्लस ये समय, जब दोनों समय आप जोड़ दोगे तो आपके पास क्या आएगा, ये तो डी आ जाएगा, ये आ जाएगा एक्स प्लस वाई बटे में क्या आ जाएगा, एक्स वाई। अब आपके पास क्या है, कुल दूरी निकाला, आपको पता है कुल दूरी कितनी होती है, कुल दूरी जो है वो क्या हो जाएगी, दो बार गया ना ये, एक बार गया और दूसरी बार वापस आया तो टू डी, कुल दूरी हो गई टू डी, और तो टू डी इंटू में टू डी अपॉन में क्या रखते हैं अपन, हमेशा समय रखते हैं। तो अपने पास समय क्या है अभी, ये तो है समय अपना, ये क्या है, दूरी है, कुल दूरी, ये बराबर में समय लिख देता हूं ताकि समझ में आ जाए। ये समय है, दूरी ये है, तो दूरी गुणा समय करेंगे तो क्या आएगा, दूरी गुणा में समय करेंगे, सॉरी बटे में समय करेंगे तो चाल आ जाएगा। अपन को क्या निकालना था, चाल निकालनी है, तो ये लो चाल बराबर टू डी अपॉन में समय कितना है, डी एक्स प्लस वाई और बटे में एक्स वाई, जो कि चेंज होके क्या हो जाएगा, टू डी इंटू में एक्स वाई बटे में एक्स प्लस वाई, और बाहर में क्या था यहाँ पे, ये डी, डी से डी कट गया और ये आ गया two X Y upon X plus Y. दोस्तों ये है क्या, यहां से शॉर्ट फॉर्मूला निकल के आता है, अगर दूरी समान हो। यहां से शॉर्ट फॉर्मूला क्या निकल के आ गया, कुछ किताबें इसे बताती है two A B upon A plus B direct कर दो। अरे भाई साहब पता होना चाहिए कहां से आया ये फॉर्मूला, यहां से इस बेसिक से निकल के आता है। लास्ट में जो आंसर आया उस आंसर को टू ए बी बटे ए प्लस बी कर दिया। यहाँ पे ए बी क्या है, ये पहली चाल और दूसरी चाल है, जाने वाली चाल और आने वाली चाल। इसमें एक्स वाई क्या है, ये भी जाने वाली चाल और आने वाली चाल। कुछ किताबें इसे two V one V two upon V one plus V two कहती है, कोई बात नहीं, लेकिन अपन को आंसर किसमें पूछा था, अपन को तो एक्स और वाई में पूछा था, और अपना आंसर कौन सा हो जाएगा, बी हो जाएगा। तो आप अगर ये पूरा न निकाल के आपको डायरेक्ट ये पता होता कि जब दूरी समान होती है तो हमेशा जाने वाली चाल और आने वाली चाल का गुणा दो गुना करना है, उसका गुणा करके दो गुना कर दो और बटे में उसके दोनों चालों को जोड़ दो रख दोगे तो आपकी क्या आ जाएगी, उसकी औसत चाल आ जाएगी, कुल दूरी बटे में कुल समय, औसत चाल निकल के आ जाएगी दोस्तों। तो आशा करता हूं दोस्तों ये समझ में आया होगा। चलते हैं दोस्तों सवाल नंबर चार की तरफ। सवाल नंबर चार क्या कहता है ये देख लेते हैं। इसने कहा है कि ए तथा बी किसी एक ही दूरी को क्रमशः 9 किलोमीटर पर घंटा तथा 10 किलोमीटर पर घंटा की चाल से तय करते हैं। एक ही दूरी, वापस अपन को क्या समझ में आ गया, एक ही दूरी लिखते ही मुझे समझ में आ गया कि दूरी जो है वो क्या है, समान है, कांस्टेंट है, या फिर मैं कह दूं कांस्टेंट है। तो आपको जैसी स्थिर है ये बात आपको समझ में आ गई तो आपके कहानी फिनिश हो जाएगी। बस अब तो क्या है, ए तथा बी किसी एक एक ही दूरी को क्रमशः 9 किलोमीटर पर घंटे और 10 किलोमीटर, ये ए था, ये बी था, ये 9 किलोमीटर पर घंटे, ये 10 किलोमीटर पर घंटे की चाल से तय करते हैं। जब दूरी समान होती है तो मैंने एक चीज और बताई थी, जब दूरी समान हो, क्या हो, समान हो तो क्या होता है, तो जो होता है अपना व्युत्क्रमानुपाती होता है। कौन, समय और व्युत्क्रमानुपाती होता है किसका? चाल का। इसने चाल दिया है नौ से दस, ये क्या है? ये चाल है, तो समय क्या हो जाएगा? तो समय हो जाएगा दोस्तों दस से नौ, व्युत्क्रमानुपाती उल्टा है, उल्टा हो जाएगा, ठीक है। तो चाल तय करते हैं, यदि ए द्वारा लिया गया समय बी द्वारा लिए गए समय से 36 मिनट अधिक है, ए कितना अधिक ले रहा है यहां पर बी से, यहां ले रहा है एक अधिक, एक बराबर क्या है 36, तो 10 बराबर कितना समय हो जाएगा? 10 गुणा छत्तीस होता है 360, और जब आप 60 से भाग दोगे तो ये घंटों में बदल जाएगा, छह छंग छत्तीस कितना आया? छह घंटे आया, कितना आया? सिक्स आवर्स, ये आवर है ना, सिक्स आवर्स, छह घंटे आया। अच्छा इसकी चाल कितनी थी? इसकी चाल थी नौ। आपको पता है जब नौ चाल थी और छह घंटे था तो दूरी कितनी हो जाएगी? दूरी बराबर हो गया चाल गुणा में समय, और चाल कितनी है? चाल है नौ गुणा में छह, कितना होता है? चौवन किलोमीटर। आपका उत्तर आ गया ऑप्शन नंबर बी। आपको पेन चलाने की जरूरत नहीं थी, आपको पता है नौ से दस, दस से नौ, एक बराबर छत्तीस, तो तीन सौ साठ, साठ से भाग दिया छह घंटे, नौ चंग चौवन, आंसर चौवन। आप परीक्षा में इस प्रकार करेंगे, ऐसे नहीं करेंगे। ये मैं समझाने के लिए आपको पूरा लिख के बढ़िया से एलोबरेट कर रहा हूं, एक सेकंड का क्वेश्चन नहीं है ये, एक दो सेकंड में इसका उत्तर आपको दिखना शुरू चाहिए। सवाल इतनी प्रैक्टिस करो कि उसका उत्तर सवाल में दिखने लगे दोस्तों। चलते हैं दोस्तों, एक ही किताब कोई भी पकड़ लो, RS अग्रवाल ही जो मैं करवा रहा हूं इसी को पकड़ लो, पांच बार कर डालो। जब अभ्यास ज्यादा होगा, जब आप ज्यादा से ज्यादा सवाल करेंगे तो आपको कभी दिक्कत नहीं आएगी परीक्षा में। चलिए दोस्तों देखते हैं अगला सवाल। सवाल नंबर पांच क्या कह रहा है देखिए। सवाल नंबर पांच कह रहा है कि ए बी से दुगुना तेज धावक है, बहुत बढ़िया बात है, ए बराबर क्या है? To be. फिर इसने कहा बी सी से तिगुना है, तो बी सी से तिगुना है तो ये बी बराबर क्या हो गया? Three C. तो यहां से ए अपॉन बी कितना आया? दो बटे एक। यहां से बी अपॉन सी कितना आया? तीन बटे में एक। आपको पता है यहाँ बी एक है, यहाँ तीन है, कैसे हो गया? इसको तीन से गुणा करो, इसको तीन से गुणा करो, ये हो गया छह बटे में तीन, यहाँ पे हो गया तीन बटे में एक। अनुपात क्या निकल के आ गया ए बी सी का? ए अनुपात बी अनुपात सी निकल के आ गया आपका ये छह अनुपात तीन अनुपात एक। अब इसने क्या बोला है, तो ए ये क्या था, यदि सी ने दूरी एक घंटा चौपन मिनट में तय की हो, अच्छा यदि सी ने कोई दूरी एक घंटा चौपन मिनट में तय की हो तो, तो ए उसे तय करने में कितना समय लेगा। आपको पता है कि सी ने कितना लिया है, एक घंटा चौपन मिनट लिया है। अभी अपन को दे क्या रखा है, तेज धावक है, मतलब ये चाल दे रखी है, और चाल जब दूरी समान होती है तो क्या होता है, उल्टा होता है। तो उल्टा कितना हो जाएगा इसका दोस्तों, जब अपन इसका उल्टा कर देंगे, और उल्टा करते ही आपको एक बात समझ में आ जाएगी कि ये हो के हो जाएगा अपना, आ, ये था देखिए अनुपात आ गया, ये ये किसका है, चाल का अनुपात है, और इसका उल्टा हो जाएगा एक बटे छः अनुपात एक बटे तीन अनुपात एक। अच्छा छः और तीन का अनुपात कितना होगा, इसको छः से गुणा करेंगे, इसको भी छः से और इसको भी छः से, तो अनुपात कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा एक अनुपात तीन दूनी छः, तो दो अनुपात छः। छः बराबर आपके पास दे रखा है टाइम, कितना दे रखा है, छः बराबर दे रखा है एक घंटा और चौपन मिनट, मतलब साठ और चौवन कितने होते हैं, एक सौ चौदह, तो ये एक सौ चौदह हो गया। तो छः एकम छः, तो छः से कितनी बार कटेगा, छः से छः एकम छः और छः नम चौपन, उन्नीस बार। तो ये किस किससे गुणा करोगे, उन्नीस से गुणा करोगे तो कितना आएगा, उन्नीस ही आएगा। बस उत्तर आ गया आपका उन्नीस मिनट। ए का पूछा था, ए का उन्नीस मिनट आ गया। वापिस देखो क्या है, इस सवाल को वापिस मैं पूरा समझा देता हूं आपको, ताकि क्या समझ में आ जाए। ये सवाल ऐसे हैं थोड़े से क्या है अलग टाइप के सवाल हैं, क्योंकि अनुपात अलग से निकालना और ये पंगा है इसमें। ए बी से दुगुना तेज धावक है, तो ए जो है वो बी से दुगुना है, ये लो बी से दुगुना हो गया, और बी सी से तिगुना है, तो बी जो है ये सी से तिगुना है, ये लो। तो यहाँ तो ए बटे बी अगर मैंने अनुपात निकाला दो बटे एक आया, यहाँ पर मैंने बी बटे सी निकाला तो तीन अनुपात एक आया। आप खुद सोचो, यहाँ बी एक आया, यहाँ बी तीन है, अलग अलग नहीं हो सकता। इसको तीन बनाने के लिए तीन से गुणा करोगे तो ये भी तीन से गुणा होगा, और जब ये तीन से गुणा होगा तो छह बटे में तीन हो जाएगा, तो ये चाल का अनुपात आ जाएगा। जब चाल का अनुपात आएगा, कितना आया चाल का अनुपात, छह अनुपात तीन अनुपात एक। आपको पता है जब अपन दूरी समान होती है, क्या होती है, दूरी बराबर समान होती है, जब दूरी समान होती है तो चाल का व्युत्क्रमानुपाती होता है कौन, समय। तो अब समय क्या हो जाएगा, अगर मैं समय की बात करूं तो कितना हो जाएगा, एक बटे छह अनुपात एक बटे तीन अनुपात एक, बस एक का उल्टा तो एक ही होता है। अब अपन को पूर्णांक संख्या चाहिए, इनका लसप लो, लसप लिया तो छह आया, छह से इसको गुणा किया, छह से इसको गुणा किया और छह से इसको गुणा किया, तो नया अनुपात क्या आया, एक अनुपात दो अनुपात छह। और छह किसका टाइम था, ये समय किसका है, ये सी का है, और सी का दे, दे रखा है 114 मिनट। तो एक को जब छह को गुणा किया तो किससे गुणा करूंगा, उन्नीस से गुणा करूंगा, तब 114 आएगा। तो यहाँ पे अपन को पूछा था ए का समय, तो इसको भी उन्नीस से गुणा कर दो, उन्नीस मिनट आ गया ए का समय दोस्तों, जो कि उत्तर में ऑप्शन नंबर ए था। आशा करता हूं दोस्तों समझ में आया होगा, ना समझ में आए एक दो बार देखिएगा, ये बहुत ही आसान सवाल हैं, एक एक सेकंड के आंसर हैं, बस आपको समझाने के लिए थोड़ा लंबा चलना पड़ रहा है दोस्तों, और आप बहुत अच्छे से समझना दोस्तों, एक बार समझ में आ गया ना तो आप जादू की तरह करोगे इन सवालों को। चलिए दोस्तों अगला सवाल देखते हैं, सवाल नंबर छह क्या कहता है अपन को देख देखते हैं।
सवाल नंबर छह कह रहा है दोस्तों कि एक रेलगाड़ी ने 19 घंटे में 1235 किलोमीटर की दूरी तय की। 19 घंटे में 1200 किलोमीटर, 1235, ये लो जी 1235 बटे में 19 कर देते हैं, चाल आ जाएगी। तो कितनी बार जाएगा ये? ये जाएगा उन्नीस या सत्तावन दूनी एक सौ चौदह, तो उन्नीस छंग एक सौ चौदह, एक सौ चौदह तो पीछे कितने बचे? ये बचे नौ पाँच उन्नीस पंजे पंचानवे, ये पैंसठ से कट गया, सिक्सटी फाइव से कट गया। तो आपकी औसत चाल कितनी आ गई? ये क्या है? ये औसत चाल आ गई आपकी। औसत चाल जो है रेलगाड़ी की कितनी आ गई? पैंसठ किलोमीटर पर घंटे आ गई। ठीक है दोस्तों, आगे इसने क्या किया है, यदि एक कार की औसत गति रेलगाड़ी की गति का चार बटे पांच हो, उसने कहा कार की औसत गति जो है वो रेलगाड़ी का कितना हो, चार बटे पांच, तो रेलगाड़ी का तो अपने पास है कितना, पैंसठ है, इसका चार बटे पांच कर दो तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा तेरह और तेरह चौक बावन किलोमीटर पर घंटे किसका आ गया, कार का आ गया। ये किसका है, ये कार की चाल आ गई। तो बताइए 22 घंटे में कितनी दूर जाएगी? अच्छा, इसको 22 घंटे में 22 से गुणा कर दो, बस उत्तर आ गया। 22 दूनी चौवालीस का चार, ये चार, और 22 पंजे 110 और चार एक सौ चौदह, ग्यारह चौवालीस आपका उत्तर है, ऑप्शन नंबर बी। बस आप डायरेक्ट भी कर सकते थे, लेकिन अगर आपको डायरेक्ट नहीं आता है तो आप देख सकते हैं, या वैसे दो दूनी चार देखते तो सब में चार है। अच्छा, पाँच दूनी दस, दो दूनी चार, दस और चार चौदह का चार, चौवालीस देखते, चौवालीस दो ऑप्शन में, ये दो में तो ये दो तो कट जाते। खैर ये आसान गुणा था, आप आराम से कर सकते थे। चलिए दोस्तों देखते हैं अगला सवाल। ए अपने घर से अपने विद्यालय तीन किलोमीटर की चाल से जाने पर, ए अपने घर से अपने विद्यालय तीन किलोमीटर की चाल से जाने पर पांच मिनट देरी से पहुंचता है। यदि चार किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चले तो विद्यालय के समय से पांच मिनट पहले पहुंच जाता है। उसके समय से विद्यालय की दूरी कितनी है? सीधी सी बात है, यहां भी अपने एक कॉन्सेप्ट क्लियर है, दूरी बराबर क्या है, समान है, चाहे चाल को तेज कर ले चाहे चाल को धीरे कर ले। जब दूरी समान होती है, मैं इसको दो तीन मेथड बता देता हूं ऐसे सवालों को करने के। बहुत ही शानदार तरीका है दोस्तों और बहुत ही शानदार मजेदार क्वेश्चन है ये, और बहुत बार सवाल में, बहुत ज्यादा बार परीक्षाओं में पूछा जाने वाला सवाल है। एक मेथड तो मैं बता देता हूं, रेशियो मेथड, जो अभी मैं करने जा रहा हूं, इसको कहते हैं रेशियो मेथड। ये कौन सा मेथड है? Ratio method. Ratio method में देखिए जब दूरी समान होती तो मैंने क्या कहा था, चाल जो है वो व्युत्क्रमानुपाती होता है किसका, समय का। आप देखो चाल दे रखी है आपको, चाल का अनुपात कितना दे रखा है, तीन से वो कितनी कर देता है बाद में चार, तो समय क्या होगा, व्युत्क्रमानुपाती, इसका उल्टा होगा चार से तीन। आपको पता है कितना अंतर आया, एक का अंतर आया, और ये अंतर कितना, टोटल अंतर कितना आया, पांच मिनट देरी में, मतलब माइनस पांच में और प्लस पांच में कितना अंतर है, दस का अंतर है। एक बराबर क्या है, दस है। तो इसने पूछा क्या है सवाल में, उसके घर से विद्यालय की दूरी पता करनी। जब एक बराबर दस है दोस्तों तो ये चार बराबर कितना हो जाएगा, गुणा करोगे दस से तो चालीस, चालीस मिनट क्या था, चालीस मिनट और साठ से भाग दे दो, जीरो से जीरो चला गया, बस चार बटे छः इसी को रहने दो। जब ये चार बटे छः इसको मैं दो बटे तीन लिख सकता हूं, समय दो बटे तीन है तो चाल कितनी थी, चाल तीन थी, गुणा में समय दो बटे में तीन है, तीन से तीन कटेगा, दूरी कितनी आएगी, दो किलोमीटर आएगी दोस्तों। आशा करता हूं समझ में आया होगा। फिर देखिए रेशियो मेथड को, बहुत ही अच्छा मेथड है रेशियो मेथड। चाल व्युत्क्रमानुपाती है, उसने कहा पहले तीन थी फिर चार करता है, मैंने भी कर दिया, इसका उल्टा लिख लेते हैं, समय आ जाएगा, चार से तीन हो गया। समय कितना कम लिया, एक कम लिया तथा समय में अंतर कितना आया, दस मिनट का अंतर आया था। एक बराबर दस है तो चार बराबर दो बटे तीन हो गया, चार बराबर दो बटे तीन हो गया। चाल तीन थी तो दूरी कितनी हो जाएगी, तीन गुणा दो बटे तीन, समय दो बटे तीन हो गया था ना, तो चाल इंटू समय करोगे तो क्या दूरी आ जाएगी, तीन से तीन कट गया, कितना आया, दो किलोमीटर क्या आ गई, दूरी आ गई दोस्तों। अब मैं दोस्तों इसी को एक यूनिक मेथड से समझाता हूं, जो वो मेथड जो अपन काम लेंगे कहां पर, Time & Work में भी अपन बहुत काम लेंगे उस मेथड को, ऐसे मेथड से बताता हूं जिसे अपन कहते हैं दोस्तों इसी सवाल को एलसीएम मेथड। क्या कहते हैं इसको, एलसीएम मेथड कहते हैं दोस्तों। देखिए क्या है, पहले कितनी थी, तीन थी, फिर कितनी थी, चार थी। जब इन दोनों का एलसीएम लोगे, अच्छा इसको पहले इसका बेसिक बता देता हूं मैं आपको, एलसीएम मेथड का बेसिक बताना बहुत जरूरी है। एलसीएम मेथड का बेसिक देखिए क्या है। अगर आप कभी भी एलसीएम लेंगे स्पीड का, किसका लेंगे, स्पीड का, तो आपको मिलेगी दूरी, डिस्टेंस। जब आप चाल चाल का लसपा लोगे तो आपको क्या मिलेगी, दूरी मिलेगी, और आपको यहां पे मिलेगा समय, यानी कि टाइम। अगर आप टाइम का लेंगे एलसीएम, टाइम का यानी कि समय की, समय का अनुपात लेंगे, लसपा लेंगे, एलसीएम लेंगे, तो आपको क्या मिलेगा, डिस्टेंस मिलेगा या दूरी मिलेगी, ये ध्यान रखें। और यहां पे आपको मिलेगी चाल, या फिर इसे अपन स्पीड कहते हैं। ये बात आपको याद रखनी है, अपनी कॉपी में एक साइड में नोट कर लीजिएगा, इससे सवाल बहुत आसानी से हो जाते हैं। देखिए कैसे अपन काम लेंगे इसको। अब सवाल की तरफ चलते हैं, अपन एलसीएम मेथड से करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। देखिए एलसीएम मेथड को, ये एलसीएम मेथड से करवा रहा हूं मैं। उसने कहा तीन है पहले, फिर चार हुई, ये क्या थी, ये थी स्पीड। आपको पता है जब ये तीन और चार है, इन दोनों का एलसीएम लोगे तो क्या आएगा, बारह। ये क्या आ गया, ये आ गया डिस्टेंस। अच्छा तीन से गया तो भाग दिया आपने तो कितना लिया, चार। यहाँ पे कितना लेगा, तीन। तो आपको पता है कितना आया, एक आया। एक बराबर कितना दिया हुआ है आपको, एक बराबर दिया हुआ है दस मिनट। कितना दिया है, दस मिनट। जब एक बराबर दस मिनट है, एक इकाई क्या है, दस मिनट के बराबर है, तो आप दस मिनट को घंटे में बदल लो, तो घंटे कितने होंगे, साठ से भाग दोगे तो एक बटे छह इसी में कर दिया मैंने, तो ये हो गया एक बटे छः आवर। एक बटे छः आवर कितने किलोमीटर, बारह यूनिट को लेने के लिए, एक यूनिट एक बटे छः है तो बारह यूनिट का एक बटे छः करोगे तो कितना आएगा, दो किलोमीटर आएगा दोस्तों। और आंसर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। देखिए कितना जल्दी उत्तर आ गया इसमें, आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं पड़ी। देखते हैं एक और मेथड इसका, जो अक्सर किताबें या कुछ टीचर्स जहां से आप पढ़े होंगे या आपको पढ़ाया होगा, वो मेथड कौन सा है जिस जो लोग ये फॉलो करके और इसका आंसर निकालते हैं, वो भी बता देता हूं आपको कौन सा है। उस मेथड में क्या होता है, डिस्टेंस डायरेक्ट निकालते हैं दोस्तों। वो क्या करते हैं, वो v1 v2 upon में इन दोनों का अंतर, कहने का मतलब v1 minus v2 बड़ा कोई भी हो इसका मॉड्यूलस लिया जाता है ताकि माइनस की वैल्यू बाहर नहीं आए। और यहाँ पे इनटू में क्या करते हैं, समय का अंतर ले लेते हैं, T2 minus T1। अब आप देखिए v1 और v2 कितना है, तीन इंटू चार बटे में दोनों का अंतर कितना है एक, और इंटू माइनस कितना है दस, भाई समय का अंतर कितना है दस, बटे में क्या आ जाएगा साठ, क्योंकि घंटे में बदलना है। तो ये छह से ये दो बार गया और दो से ये दो बार गया, दो किलोमीटर आया। तो आंसर इससे भी वही आएगा। तीनों मेथड्स जो है एक ही जगह से निकले हुए हैं, तीनों का जो बेसिक है वो तीनों एक ही है। आपको जो मेथड अच्छा लगे, आपको जो मेथड पसंद आए उसको आप फॉलो कर लें। ये सवाल हर बार परीक्षा में दिख ही जाता है। ये इसको कुछ लोग एबीटी भी बोलते हैं, इसको डबल एट एबीटी का भी इसमें आगे क्वेश्चन आएगा। तो मैं हर सवाल को अपन फाइनल करेंगे बहुत ही आसानी से और बहुत अच्छे तरीके से करते हुए चलेंगे दोस्तों। देखते हैं सवाल नंबर आठ अपन को क्या कहता है दोस्तों। तो सवाल नंबर आठ की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। सवाल नंबर आठ देखिए, सवाल नंबर आठ क्या कह रहा है, एक लड़का एक किलोमीटर की दूरी तय करने में पी किलोमीटर पर घंटे की गति से दौड़ रहा है, परंतु फिसलन के कारण उसकी चाल जो है क्यू किलोमीटर कम हो जाती है। कोई बात नहीं, तो पी माइनस क्यू हो जाएगी उसकी चाल। उसकी चाल कितनी हो गई, पी माइनस क्यू हो गई। तो ये क्या हो गई, ये हो गई चाल। भाई पी से दौड़ रहा था क्यू कम हो जाती है तो पी माइनस क्यू कर दी, वो चाल हो गई। अच्छा दूरी कितनी दी हुई है, दूरी दे रखी है एक किलोमीटर। बस अपन को कुछ चाहिए ही नहीं। अब आगे क्या चाहिए, इसने बोला है आगे, यदि इस दूरी को तय करने हेतु से आर घंटे लगते हैं। लो टाइम भी दिया है, टाइम बराबर कितना दिया है, आर घंटे, टाइम भी दिया है। अब आपको क्या पूछा इसने, तो निम्न में से कौन सा संबंध सही है। आपको सबको पता है दोस्तों कि जो दूरी होता है वो क्या होता है, चाल गुणा समय होता है। दूरी एक दिया हुआ है तो एक बराबर क्या हो जाएगा, P minus Q गुणा में समय कितना है, आर। तो ये देखो P minus Q जो है बराबर एक बटे आर हो जाएगा। ये वाला रिलेशन देखिए कहीं दिख रहा है, ये यहां पर दिख रहा है दोस्तों। और आपका उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए आपका आंसर हो जाएगा दोस्तों। चलिए दोस्तों चलते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल अपन को क्या कहता है, आसान सवाल था, इसमें कुछ भी नहीं था। अगला सवाल क्या, एक राजमार्ग पर दो स्थान एक राजमार्ग पर दो स्थान ए तथा बी एक दूसरे को 100 किलोमीटर की दूरी पर है। एक कार ए से बी अन्य कार बी से बी से रवाना होती है। यदि दोनों कार एक ही दिशा में चले, कहने का मतलब ए यहाँ पर है, ये डिस्टेंस जो है ये 100 किलोमीटर का है, बी यहाँ पर है। उसने कहा दोनों एक साथ रवाना हुए, ये भी रवाना हुआ, ये भी रवाना हुआ, ये V1 की चाल से चला होगा, ये V2 की चाल से, और ये कहीं पाँच घंटे बाद, पाँच घंटे बाद इसने यहाँ से लेके यहाँ तक का डिस्टेंस जो है पाँच घंटे ट्रेवल किया, इसने यहाँ से लेके यहाँ तक का डिस्टेंस पाँच घंटे ट्रेवल किया। एक चीज यहाँ से समझ में आ गई, इसने 100 किलोमीटर पार करके फिर बी का पीछा किया था, तो तेज कौन चलेगा? V1 तेज चलेगा तभी V2 को पकड़ पाएगा, नहीं तो कभी नहीं पकड़ पाएगा। और जब एक ही दिशा में होते हैं तो मैंने आपको रिलेटिव स्पीड, सापेक्ष चाल का एक चीज बताया था, जब एक दिशा में होते हैं तो V1 minus we to होता है। और इनका समय कितना लिया था इन्होंने, क्या बोला इसने, 100 किलो, अच्छा दूरी ले रखी है इसने 100 किलोमीटर दे रखी है। तो आप खुद सोचिए, एक दिशा में चलें तो एक को पांच घंटे लगते हैं, कितने लग रहे हैं एक को, एक को पांच घंटे लग रहे हैं। तो चाल गुणा समय में क्या होता है, दूरी होता है, तो पांच से इसको भी गुणा कर दो, पांच से इसको भी गुणा कर दो, और दूरी कितनी थी, 100 किलोमीटर बात की थी इसने, तो V1 minus we to जो है ये हो जाएगा 100 बटे में पाँच और ये कट के 20 हो जाएगा। तो V1 minus we to तो कितना हो गया, 20 हो गया। फिर इसने क्या कहा, अगर दोनों एक ही दिशा में चले, एक दिशा में चलेंगे तो V1 plus we to होगा, और किलोमीटर कितने दे रखे हैं अपन को, 100, क्योंकि एक ही दिशा में चलेंगे तो इसने क्या बोला है, एक घंटे का बोला है, एक घंटे का बोला है, तो क्या हो जाएगा, V1 एक से मल्टीप्लाई होंगे तो चलेगा। अब अपन यहाँ से दोनों दोनों ही इक्वेशन को, ये इक्वेशन समीकरण नंबर एक है, ये दो है, दोनों को जोड़ोगे ये कट जाएगा। टू वी वन बराबर कितना आ जाएगा, टू वी वन बराबर आ जाएगा एक सौ बीस, तो we one कितना आ जाएगा, we one बराबर साठ आ जाएगा। तो we one कितनी आ गई, साठ किलोमीटर पर घंटे। तो ये आ गया आपका आंसर साठ किलोमीटर। क्यों, एक साठ है, दूसरी क्या है, सौ है, तभी वो सौ होगा, तभी एक से गुणा करेंगे सौ आएगा, नहीं तो कभी नहीं आएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए दोस्तों चलते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल अपन को क्या कहता है, सवाल नंबर दस दोस्तों, अपनी सामान्य चाल की तीन बटे चार चाल से चलने पर कोई व्यक्ति अपने कार्यालय सामान्य समय की तुलना में बीस मिनट देरी से पहुंचता है। उसके द्वारा अपने कार्यालय पहुंचने के लिए लिए जाने वाले सामान्य समय कितना था? आप खुद सोचिए, मैंने क्या कहा, कार्यालय घर से बराबर दूरी पे है, ऐसा नहीं है कि कार्यालय आगे खिसक जाता है, दूरी क्या है, समान है। जब दूरी समान होती है दोस्तों, तो मैं पहले ही आपको समझा चुका हूं, जब भी दूरी समान समान होगी तो आपको पता है कि वो समय जो होगा वो या फिर चाल जो होगा वो व्युत्क्रमानुपाती होगा किसका, समय का। और जब चाल व्युत्क्रमानुपाती होगा समय का दोस्तों, तो क्या होगा, देखिए तीन से क्या करता है चाल में, ये अधिक ले रहा है, देरी से पहुंचता है, मतलब चार थी पहले और अब कितनी कर दी, तीन कर दी, तो चाल क्या हो जाएगी, देखिए चाल बराबर हो गई चार से तीन कर दी इसने, तो समय क्या होगा, इसका उल्टा हो जाएगा, तीन से चार कितना देरी हो गई, एक की देरी हुई, बराबर बीस मिनट, बीस मिनट हुए, एक बराबर बीस मिनट है दोस्तों, तो तीन बराबर तीन से गुणा करोगे तो कितना हो जाएगा, तो अपन को निकालना क्या है, सामान्य समय ही तो निकालना था। इसने क्या पूछा था, उसके द्वारा अपने कार्यालय पहुंचने के लिए लिए जाना सामान्य समय, सामान्य समय क्या था, तीन था, तो तीन बराबर कितना हो गया, इससे बीस से गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा साठ मिनट, और आपका आंसर है ऑप्शन नंबर बी दोस्तों। आपका आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर बी। आशा करता हूं आपको समझ में आया होगा दोस्तों। तो दोस्तों आगे वाले क्वेश्चंस दस तक आज अपन ने डिस्कस कर लिए हैं, अगले क्वेश्चंस अपन अगले एपिसोड में या अगले वीडियो में आपको समझाएंगे और आगे चलेंगे, हार्ड से हार्ड सवाल लेंगे दोस्तों, मेथड्स बिल्कुल नहीं होंगे, मजा आने वाला है पढ़ने में दोस्तों। बस आप अपने परिवार को बड़ा करते रहें, लाइक करते रहें, शेयर कर रहे, करते रहें दोस्तों। अगर आपको हमारी वीडियो सीरीज अच्छी लगने लग रही है तो आप कमेंट करते रहें और हमें बताते रहें कि आपको कौन से आगामी परीक्षाओं में कहाँ कहाँ दिक्कतें आ रही है दोस्तों, तो अपन आगे भी पढ़ते रहेंगे। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, एक नए जोश और जुनून के साथ दोस्तों। तो आ, आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद और आभार।